हेलो हाई गाई दिस इस मनीश शर्मा एंड वेल्कम उन सुरसति क्लासिस आप लोफ यह डूइंग विल और पढ़ाई चल रही होगी आपके अच्छे से तो आज मैं दुबारा डीटर प्लेस भी का एक और मैस का सेक्शन सौल करने जा रहे हैं पर स्टार्ट करने से पहले गा और आपको समझना पड़ेगा कि इस से पहले आपको बेशिक कंहसेप्ट सब क्लियर ओना बहुत जरुरी है अगर आ पको बेशिक唱त नहीं आता है ट्रस्ट मी आपसे पेपर में वह कोशन नहीं बनेगा जाकर अगर आ जाता है तो आप बना देते हैं थोड़ा भी अगर लैंग्वेज इदर से उदर होती है या परसेंटेज चेंज हो जाता है आपकी कैलकुलेशन कहां तक है 25 20 परसेंट 12 परसेंट 6 परसेंट अगर 33 1 परसेंट होगा जाज जादा 13 13 12 by 37 इस टाइप से परसेंटेज जाएंगे तो आप सौल भी नहीं कर पाएंगे क्यों क्यूंकि आपने बेसिक नहीं पढ़ा है तो बस मैं आप से कह रहा हूं आप एक बार थोड़ा सा बेसिक पढ़ लीजे बेसिक को शॉर्ट करके ही ट्रि जादा होती है उसकी कॉस्ट बहुत बड़ी होती है और वह आपको एक साल चुकाना पड़ता है वह कॉस्ट तो आप प्लीज इस चीज की वर्थ समझे और बेसिक से एक बार पढ़ लीजे एक बार बेसिक से पढ़ लेंगे तो मैंसका डर आपका खतम हो जाएगा आपको क क्याप्टर पढ़ना है स्टार्टिंग फ्रम बेसिक टो एडवांस किसी भी बच्चे का कोई भी वीक है तो आपकी मैंने इसमें कोशिश करिए कि मैं आपको कुछ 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 औप्शन से कराऊं तो आप देखिएगा तो गाई स्टार्ट करते हैं विदाट वेस्टिंग अंक लेता है और परिक्षा में 50 अंकों से फेल हो जाता है जबकि एक अन्य चात्र जो 60 प्रतिशत अंक लेता है वह परिक्षा पास करने के लिए आवश्यक न्यूंतम अंकों से 50 अंक अधिक लेता है ठीक है अब देखिए बेसिकली तो यह जो कोशन है यह आपका वों अंक लाता है 35 अंक लाता हो उसके 50 परसेंट कि बरेजाता हैं ठीक है फासिंग से 50 मार्की कम रहते और जब वह वह ऊश्यक्षा उस उन झालता है ठीक है अब आप यहां पर डिफ्रेंस देखेंगे तो आपके 25 25 क्या परसेंट और यहां पर एड़ करेंगे तो आपका जाएगा कितना अब अगरे अधिकतम अंक बताईये अधिकतम मतलब बोल रहां फुल वैल्यू बताईये अब आप को पतावों किसी की वैल्यू फुल क्या होती है यह 100% 25% की value 100 है तो 100 की कितनी हो जाएगी यहां पर चार से multiply कर दीजे और यहां भी चार से multiply कर दीजे तो यह हो जाएगा 100 और यह हो जाएगा 400 तो 100% की value हो जाएगी 400 नमबर तो 400 है इसका सही answer है अगर किसी को मतलब कोई बच्चा नया है उससे paper में अगर यह चीज नहीं समझ में आती है तो देखिए आप यहां से option भी put कर सकते हैं अब option आप कैसे put करेंगे इस question में आपको सिर्फ उल्टा चलना है question में ठीक है आप देखिए एक चात्र 35% टंक लेता है तो जैसे हमें तो पता ही इसमांसर 400 यह मैं आपको 400 पर verify करा देता हूं अगर आप 400 का 35% निकालेंगे तो आपका कितना हो जाएगा 120 और 140 140 नमबर और आप 400 का 60% निकालेंगे तो आपका हो जाएगा 240 नमबर ठीक है आप 400 का 60% निकालेंगे तो 240 नमबर हो जाएगा और 35% निकालेंगे तो यह आपका हो जाएगा 140 नमबर तो अब आप खुद देखिए कि इन दोनों में difference कितना आ रहा है तो आप difference कहेंगे 100 नमबर का 100 नमबर का difference है और question में भी यह difference कितने का है 100 नमबर का तो इट मेंस एंसर वेरिफाई होगा 400 आपका अंसर है ठीक है चलिए गाई नेक्स कोशन की तरफ बढ़ते हैं नेक्स कोशन आपका गाई रेशियो एन प्रपोर्शन में से है रेशियो एन प्रपोर्शन का आपका कोशन है ए रेशियो बी दे रखा है आपको आपको बी रेशियो सी दे रखा है और सी रेशियो डी दे रखा है एरेशियो भी है आपका 3 रेशियो 5 बी रेशियो 6 है 7 रेशियो 9 और C रेशियो D दे रखा आपका 3 रेशियो 7 ठीक है तो देखेँ आपको इसमें क्या करना होता है आपको बस उपर से चलना है जैसा आप A है तो आप A से नीच एरो बना दीजे सिधा 73021 और 213063 B कहाँ पर आपका यहाँ पर आप यहाँ से जाएंगे फिर B कहाँ आएगा यहाँ पर और फिर सीधा नीचे ठीक है 73021, 2150, 105 C कहाँ पर आएगा आपको चलना सबसे स्टार्टिंग से ही है C आप जाएंगे यहाँ पर और फिर S आजाएगा तो 9545 और 453 जा 135 ठीक है D कहाँ से आएगा आप देखेंगे D सिर्फ इस रो में आ रहा है और कहीं नहीं आ रहा तो यह कितना हो जाएगा 96970, 63 और 6350 जा आपको जाएगा 315 ठीक है 315 हो जाएगा अब आप देखेंगे यह सारा 3 से कट रहा है जैसा आप इसे 3 से काट देंगे तो जाएगा 21, 35, 45 और 105 यह आपको अप्शन भी आंसर बच दाएगा ठीक है गाइस नेक्स कोशन की तरफ बढ़ता है तो नेक्स कोशन है आपका गाइस परसेंटेज से दुबारा परसेंटेज की अप्लिकेशन पर ही यह कोशन भेज़ रहे तो परसेंटेज की अप्लिकेशन का यह कोशन है कि यदि सरकरा की मूल्य में 10 परतिशत की कमी कर दी जाती है तो अविनाश रुपिये तो अविनाश 2700 रुपिये पीछ होना चाहिए 2700 रुपिये में आठ केजी अधिक सरकरा खरी सकता है ठीक है तो देखे इस कोश्चन में एक बहुत फंडामेंटल लॉजिक चलता है आपको बस यह ध्यान रखना है expenditure is equals to price into quantity बस ऐसे जितने भी कोश्चन आते हैं आपको सिर्फ यह ध्यान रखना expenditure equals to price into quantity ध्यान रखेगा जब भी price बढ़ेगा तो quantity कम हो जाएगी और जब भी price घटेगा तो quantity ज़्यादा हो जाएगी इन दोनों में अब देखें प्राइस दस परतिशत कम कर दिया गया है तो आप कहेंगे सो से 90 कर दिया गया है अगर प्राइस सो से 90 कर दिया गया है तो quantity क्या हो जाएगी 90 से 100 मैंने भी अब को बताया है reciprocal तो आप बताईए quantity बढ़ गई है कितनी दस कितनी बढ़ रही है दस और कोश्चन में कितनी बढ़ा हुए आठ तो इसका मतलब दस की वेल्यू आठ और एक की वेल्यू आठ बटे दस और 90 की कितनी हो जाएगी तो कितनी हो जाएगी 72 तो पहले वो ले रहा था 72 केजी आठ केजी उसने और बढ़ा दिया तो अब ले रहा है वो 80 केजी ठीक है अब पहले वो खरीद रहा था 72 केजी अब खरीद रहा है 80 केजी रुपी एकस्पेंटीचर उसका सेम ही है 2700 रुपे खर्च कर रहा है और 72 केजी वो लेता है तो पर केजी प्रैस कैसे निकलेगा क्योंकि वह कहारा सरकरा का मूल मूल ले क्या है मूल मतलब की उसका जो रीयल प्रैस है पर केजी का वो कितना है तो आप 272 को बहात्तर से डिवाइड कर दीजिए तो आपको कितना हो जाएगा 98 300 ठीक है यहां से काटेंगे ना नाइन से तो 300 आ जाएगा 9872 और 300 को 8 से काटेंगे तो 37.5 तो यह जाएगा आपको 37.5 देखिए मूल मूल ले बोल रहा है ठीक है पर अगर वह बोल देता अब का बताईए अभी इसका प्राइज कितना है तो आप रिसेंटली प्राइज फिर कैसे निकालते रिसेंटली प्राइज में फिर आपको करना पड़ता 2700 डिवादेड़ बाई 80 ठीक है फिर हम भाततर नहीं करते क्योंकि आप इसका प्राइज चेंज हो गया है तो अब जो भी यह होता 241 35 ठीक है 62.5 ड प्राइज आता जिस पर उसने 8 केजी ज्यादा करीता है ठीक है चलिए गई नेक्स कोशन की तरफ बढ़ते हैं तो आपका सिंप्लिफिकेशन का सिंप्लिफिकेशन का यह कोशन है देखें देखें सिंप्लिफिकेशन के ज्यादातर कोशन तो वैसे आप अगर इस टाइप स आते हैं तो आप इसमें approximation के लिए मच जाए यह तो इसे normal question है पर अगर जो question approximation है जैसे इसमें आगे है questions तो मैं आपको इसके लिए वह दूगा हुआ कि मेरा एडवाइज यह रहेगा कि आप इसमें approximation से जाएए ठीक है जैसे 24 की और आब 24 की atrav 4 भ 드ρω्हत तो रूट से कितना वर आ़ेगा 576 इसीas कि ए प्लस 220 का स्क्वायर भोल रहा है तो यह टो से कट जाएगा 250 ही रह जाएगा 2215 का क्यूब 216 के क्यूब 216 के क्यूब रूट बेल्या तो 216 कुव रूट किसका तो अच्छे है का इक्वल्स टू एक्स गुणा बीस की पावर चार तो रूट से कितना भारा जाएगा तो आप कि रूट से भारा जाएगा चार ठीक है यह कितना आप एड हो जाएगा इसा पैड कर लीजे यह कितना जाएगा 500 600 700 700 और साथ सो नब्य और छे सो आठ सो दो यहाट सो दो हो जाएगा एक्स इंटू फॉर फॉरंड़ यह बोल रहा है कि एक्स का निकट्तम मान पता करें निकट्तम मतलब की सबसे पास वाली वैल्यू बताईए तो जब आप इसे डिवाइड करेंगे फॉरंडेट से तो आजाएगा और चैश्यक थो फॉरंट संद्पिंग तो फॉरंट संद्पिंस की अप्षिन नॉबड साथे जाएंट टो नेक्स को यह आपका यह भी सिंपलिफिकेशन का ही है पर इसमें थोड़ा बोर्ट मास आपको यह जो कोशन सॉलव होगा यह बोर्ट मास से सॉल्व होगा ठीक है तो बोड मास जिनको नहीं पता है मैं बता देता हूं बोड मास होता है यह ठीक है यह बेसिक मैस होती है ब्रैकेट ओपन डिवाइड मल्टिप्लिकेशन एडिशन सब्ट्रेक्शन अगर आप मैथमेटिक में कोई भी ऑपरेशन करने जा रहे हैं तो उस ऑपरेशन से पहले आ होगा तो आपको अव्यस आप यहां पर आपको ब्रैकेट दिख रहा है यह वाला ठीक है तो हम पहले इस ब्रैकेट को सॉल कर रहेंगे तो थ्री बैस सेवेंटीन ऑफ फो टो जाएगा आट और यह कितना हो जाएगा एक्क्यावन हो जाएगा चारदुनी आठ चारदुनी आठ और बाइस प्लस उन्तिस एक्क्यावन यह मैंने डारेक्ट अलस्यम लेकर लिख दिया है ठीक है यहां साब इसे मल्टिप्लाइ करेंगे तो तीन ठीक है चारदुनी आठ तो इस वाली पूरी टर्म को सॉल्व करके मुझे मिल गया नौ बटे आठ तो यह जाएगा टू कि 9 बटे 8 क्योंकि डिवाइड में तो पर चला जाएगा प्लस तो बटे 5 बादुनी आठ नौ 11 बटे 5 तो रहेगा 5 बटे 11 देखे डिवाइड में तो पर जाके मल्टिप्लाइ हो जाएगा इसलिए मैंने उल्टा कर दिया है प्लस दो बटे 9 माइनस दो बटे 11 ठीक है पा बटे 9 प्लस 2 बटे 9 ठीक है तो 16 और दो कितना होजागा 18 18 बटे 9 तो कितना हो गारई और टो एड़ आंसर देखें मैंने यह पर डायरेक्ट एड डीया है क्योंकि नुम्रेटर जो एडिय और यह सेम है यह कोशन का मैं आपको बेसिक बताऊंगा आज क्योंकि mostly बच्चे बेसिक में इसमें थोड़ी सी गलती हो जाती है आइडिया नहीं लग पाता है कि देखें कोशन एक कोशन ने यह आपको दे रखा है information यह दे रखी है आपको यह इसका value बतानी है ठीक है अब आप बताईए लिखा क्या है तो आपके 24.208 अपॉन 35.6 ठीक है यह लिखा हुआ है और आप यह बताईए यह आएगा कैसे यह तभी तो आएगा जब 68 इक्वल्स टू 24208 अपॉन मैं 356 जब मैं इसे यहां पर डिवाइड में बेज दूं तो यह equation बिल्कुल मैच हो जाएगी अब आप मुझे बताईए यहां पर point है यहां पर point अटाईए नीचे कितने 0 आ जाएंगे 3 यहां से point अटाईए तो आप पर आजाएगा 10 अब आप आप मुझे बताईए यह और यह बिल्कुल सेम हो गए यह और यह बिल्कुल सेम हो गए हमने operation करा क्या है हमने उपर 10 से multiply करिए और नीचे 1000 से multiply करिए हमने यही तो करा है एक काम करिए आप इस वाली 0 को भी यहां से काट दीजे तो हमने बस नीचे क्या करा है थाउज हंड् रहे करिए तो हम यहां पर भी नीचे 100 कर देते हैं जैसे यहां पर नीचे 100 करेंगे तो यह कितना हो जाएगा 0.68 0.68 तो 0.68 इसका 0.68 इसका actual answer हो जाएगा option no.3 ठीक है मैं आपको यह बताना चारूँ गाई कि जो operation आप इस साइड करेंगे ना राइट है वह operation आपको लेफ्ट है लगाना है तो यह answer आपको डायरेक्ट मिल जाएगा ठीक है नेक्स कोश्चन की तरफ बढ़ते हैं देखिए नेक्स कोश्चन भी आपका simplification की simplification से ही है नेक्स कोश्चन भी आपका पर इस कोश्चन को solve करने का देखिए मैं आपको एक logic बताता हूं अब आप यह बताईए यह जो square root है यह square अंदर 6084 यह किसका square हो सकता है तो आप कहेंगे 70 से 80 के बीच में square हो सकता है क्योंकि 80 का square कितना होता है तो आपके 6400 और यह 6400 से कम है और 70 का square उतार और अचा 4900 पर 4900 से जादा है और एंड में क्या डिजिट आ रही है पोर तो फोर कब आ सकता है जब यह तो 78 हो यह 72 हो तो आपको देखके पता चलता होगा कि 78 का square है क्यों क्यों क्योंकि 70 का square 4200 है तो 72 का स्वारी 70 का square 4900 है तो 72 का square 6084 हो सकता है तो आप कहेंगे नहीं होगा अचानक से इतनी ज्यादा value तो बढ़नी जाएगी इसका मतलब यह 78 का square होगा तो जैसे रूट से बाहर निकलेगा तो 78 है जाएगा माइनस अब यह किसी का भी square हो हमें क्या फर्क पड़ता है मैं कोई फर्क नहीं पड़ता एंड में 9 आ रहा है तो इसका मुलब रूट से बाहर यहां पर कितना हो जाएगा तो 11 मैंसे क्या घटाओं की 6 आ जाएगे तो आप यह पांच पांच घटना चाहिए अब आप यह देख लिए ऑप्शन में किसकी युनिट डिजिट पांच है तो आप्शन में सिर्फ और फोर जिसकी युनिट डिजिट पांच है ठीक है अगर आप इसे वैसे सॉल करेंगे तो आइडान तिंग कि यह जल्दी सा आप आइडिया लगा सकते हैं कि कि किसका स्कुएर है किसका स्कुएर रूट है तो यह युनिट डिजिट वाला ऑप्शन ही बैस्ट है इस कोजिशन के लिए ठीक है तो नेक्स कोजिशन भी आपका आप देखे हैं वह गोल रहाए इसके वैल्यों क्या होगी अभात वुझे खुद बताईए कि हमने इसका मतलब क्या तो अब आप मुझे बताए कितने 0 पीछे जा चुका है कितने 0 पीछे जा चुका है तो आप चार ठीक है आप खुद देख लीज़े 7 पे था यह 7 पे यहा पर था point 7 से एक point पीछे था एक दो तीन चार तो इसका मतलब इसकी जो multiply है कि इसकी जो मल्टिप्लाई है इस वाले यहां पर हमने 1000 से करिए तो इसकी मल्टिप्लाई भी में 1000 से कर दूंगा जब यहां भी मल्टिप्लाई 1000 से होगी तो आपको पता यह पॉइंट खड़ जाएंगे यहां पर 1344 रहेगा इसमें सिंपल सा लॉजिक आपको यही लगाना होता है कि जो अपरेशन हम यहां पर अपलाई कर रहे हैं वह यह अपरेशन हम यहां भी अपलाई कर रहे हैं बस ठीक है लैट है पर जो और रहेगा वह अपरेशन उनके राइट हैंड पर भी रहेगा ठीक है एक नेक्स कोशिन की तरफ बढ़ते हैं अगे नेक्स कोशिन भी आपका दुबारा से यह सिंपलिफिकेशन से ही है ठीक है यहां पर आप देखिए अप्रॉक्सिमेशन से भी जा सकते हैं और य ज़्यान रखना कि यहां पर यहां पर यूनिट इजट क्राक नहीं कर पाएंगे तो सच्छा कि यह है कि आप इसे कन्वेंशनल से सॉल्ड कर लें क्योंकि अप्रॉक्सिमेशन में भी ऑप्शन बहुत ज्यादा पास है 50 51 52 53 कहीं आपको गलत नहों जाए ठीक है तो आप 10. 10.7 का whole square 10.7 का whole square आपको check करना है तो आप इसे a plus b के whole square में तोड़ लिए आप इसे यहां पर लिख सकते हैं 10.10 10 plus 0.7 का whole square ठीक है 10.0.7 का whole square तो यह कितना हो जाएगा 100 plus 0.49 9 plus 2 a b आप करेंगे तो कितना हो जाएगा 2 a b आप करेंगे तो 14 हो जाएगा ठीक है 14 कैसा है 2 into a into b b कितना है 0.7 यहां से point ठाटाएंगे तो 10 तो साथ दो नीच वाद है ठीक है तो कितना हो जाएगा 114.49 ठीक है जैसे आप 9.2 को solve करेंगे 9.2 का square तो 9.2 का square आएगा 85.36 तो यह आपका near about exactly 200 बैठेगा यह आपका कितना बैठ जाएगा exactly 200 ठीक है और जब जैसे यह 200 बैठेगा तो आपको पता और मुझे यहां पर लाना कितना है 250 तो यहां आप से सीधा 50 कम है तो आपका answer जाएगा 50.87 ठीक है गैस नेक्स कोश्चन की तरफ बढ़ते हैं नेक्स आप प्रपोर्शन से है अधसे कर यह प्रपोर्शन में कहारा है कि तीन कख्शाओं के छात्रों का अनुपात 5-6 और 8 का रेश्यू है ठीक है तीन कुझा में छात्रेंन अगर कक्षा की चात्रों संख्या में 20-20 की बड़ात हो दाती है बतला यहां पर 20 बढ़ जाते हैं य सेम नंबर से बढ़ा है नहीं हर जगे सेम बढ़ा है आप बताएं यहां पर भी 20 यहां पर भी 20 और यह बढ़ कितना चुका यहां पर दो यहां पर भी दो यहां पर भी दो दो गया आठ से दस हुआ दो बढ़ गया न छे साथ हुआ दो गया पांस से साथ हुआ दो और हारे आठ से चौद है सौरी आठ से चौद है पांच 19 एक की वैल्यू दस तो 19 की वैल्यू कितनी आ जाएगी 190 है ठीक है ऑप्षिन सीज और आंसर ठीक है आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा नेक्स कोश्ऑन की तरफ अब हम बढ़ते है नैक्स कोश्चन जो है आपका एज की तरफ से रहरे नास कोश्ऑन कई आ आयност औरương है अज़ीश की तरफ से तो टोटल एंज कितनी होगी 25 गुwnंह नातीं ठीक है अब आप मुझे बताएं 55 गुना तीन की एज है ठीक है और उनकी आयू का नुपात कितना है 9 11 13 9 11 13 तो टोटल इनका रेश्यो कितना हो जाएगा तो आप करेंगे 9 10 11 13 23 23 तो इसका मतलब यह जो वैल्यू है कितने के वैल्यू ए यह ते तिसकी एक वैल्यू कितनी हो जाएकी सबसे बड़ी आयू और सबसे कम आयू वाले व्यक्ति की आईट्यू में कितना अंतर है तो सबसे बढ़ा कोने 13 और सबसे छोटा कोने 9 इनकी आई में गैप कितना चार का एक की वेल्यू 5 तो चार की वेल्यू कितनी हो जाएगी 20 तो 20 यह राइट अंसर ठीक है नाइक्स कोश्चन की तरफ पर आपका एवरेज का और एवरेज का यह कि एवरेज का यह बहुत बेसिक कोशन है एवरेज का यह बहुत बाद बेसिक जो कोशन है उसी में से दिया गया हूं टेड़ सो अंको का जो एवरेज है वो दे रखा है आपका 75 ठीक है फिर यह बोला गया है कि 71 को 71 दो मतलब दुबारा जो नंबर की गंड़ना करी गई है उन गंड़ना को करते वक्त दो संख्या है जो हैं 71 और 16 को गलती से 17 और 61 लिख दिया गया है मतलब 71 को 17 लिख दिया गया और 16 को 61 लिख दिया गया ठीक है तो बोल रहे हैं कि सही आपको बताने कि यदि अगर इन दोनों संख्याओं को सही दर्ज किया जाए तो और सत में क्या चेंज होगा दिखे आप मुझे बताएं 71 लिखन है तो में ज़्यादा करना पड़ेगा तो कितना ज़्यादा हो जाएगा आप इनका डिफ्रेंस देखिए तो आप कोईगे डिफ्रेंस फॉट्टी फिफ्टी फॉर सॉरी 71 मैंस 17 54 होता है और 16-61 कितना हो जाएगा 45 मतलब कि आपको 71 लिखना था और आपने लिख कितना दि है और यहां पर 45 ज्यादा लिख दिया है ज्यादा कितना लिख जाए 45 तो इंडाउन का डिफ्रेंस कितना जाएगा इंडाउन का डिफ्रेंस 9 है ठीक है तो आपको 9 और बढ़ाना है आपको 9 बढ़ाना है डेड़ सो पर आपको 9 कितनों पर बढ़ाना है डेड़ सो नंबर पर क्योंकि नंबर कितने डेर्स होई है न आप ठीक है तो आप कहेंगे त्री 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 को डिवाइड करेंगे 50 तो कितना एका 0.60 तो इसका मतलब कि आपको समझ में आया होगा कि नेक्स कोश्चन है आपका SCF LCM से नेक्स कोश्चन आपका जो वह सब्सक्राइब से कह रहा है कि उनका दो संख्याओं का नुपात 9 और 11 है उनका लगुत्तम समावर परवत्य जो है यह 1485 है मतलब इनका जो SCF है सॉरी LCM उनका जो LCM है वह 1485 है ठीक है तो वह दो संख्याओं का योग बताईए अब देखे अगर आपको यह वाला इसका को प्राइम नंबर के बारे में अगर आपको इसका को प्राइम वाला कंसर्ट पता है तो आपको यह कुशन पता होगा ठीक है को प्राइम यह होता है देखे अगर मैं आपसे बोलूंकि मुझे 2 opinion number बताई कि दो सेट होते हैं कि यह को प्राइंट अर्योट ऑंद एक होता ग्रेलेलेटिबली प्राइम मतलब दो ऐसे नंबर जिनका सीएफ दो ऐसे प्राइम नंबर जिनका सीएफ वन हो जैसा अगर मैं वहले त Jeżeli आप तो आफ तो अगर मैं आपसे कों पांच और साथ है तो इनका overeze नंबर वो हते हैं ए रिलेटिवली प्राइम नंबर वो नंबर होते हैuję कोई अझए ऐसे दो नमबर जैसे मिलागर आपसे कहूं कि 2 2 तो कि Allah ये भी से 3 कम लीजे नहीं सरी आप आप में備 ayo rates top 4 में अज़ आ ने वह फिर्म पर ना तो चार प्राइम नमबर नहीं 15 माधर इंप प्रिस्ट्रिम का गच्छेक वन आ रहा है तो एसे में नमबर काशन है वग रिलेटिव लिवे प्राइम इसमें जो कंसेप्ट वो यूज यह हो रहा है कि 9x into 11y is equals to 1485 x और y है न यह हमेशा को प्राइम रहेंगे x और y हमेशा को प्राइम रहते हैं तो आप जैसे से डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा xy is equals to 1485 अपॉन मैं 99 आप इसे घाटेंगे तो 1190 1110 और यहां पर थ्री कहारी आ जाएगा 1130 1150 पास्ति ना टेकनों फिर चला जाएगा तो या जाएगा पंद्रह तो xy की वैल्यू कितनी आगी पंद्रह पर आपको निकालना क्या है इन दौनों संख्याओं का योग बताईए तो देखें दौनों संख्याओं का योग क्या रेशियो ही तो है 9 और 11 तो आपको रेशियो दे रखा है तो 9 11 कितना रहेगा 20 और यह मल्टिप्लिकेशन में तो 20 खुना पंद्रह तो 300 हैं दौनों संख्याओं का योग ठीक है गाइस नेक्स कोश्चन भी आपका गाइस सिंप्लिकेशन से ही है अनदर कैल्कुलेट कैल्कुलेशन वाला एक कोश्चन और है सिंप्लिकेशन का वह देखिया अगर मैं इस कोश्चन को सॉल करता हूं तो जाएगा चारतिया आ गुणा मैं तीन बटे 2 मुल्टिप्लय यहाई दो गाते एक मैंनस दस बटे 3 और मायनस का चार बटे 3 कि आपको बता दून मैंने बस इने सिंप्लिफाइड करा है अभी कुछ मी नहीं करा है ठीक है ना यह दस बटे 3 कहा सा या तीन तीन और एक दस बटे 3 टीक है तिने कम कि देखिए आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा क्योंकि आप कोई भी पेपर निकालेंगे तो अगर आप कोई गौर्णमेंट एक्जाम निकाल रहे हैं सीजल की त्यारी कर रहे हैं डी ट्रीप्लेस में आफिसर बनने जा रहे हैं तो आपको थोड़ा बहुत इतना तो ल तो हम एड़ यह सब्ट्रैक कर सकते हैं अगर मैं दौन मेंस मानस कॉमन ले लोंगा यहाँ पर तो यह कितना रहा 14 बटे-3 accomplish सेम इनका तो मािनटर और अंतर बचेगाexplos ठीक है बेगे पेपर में भी आप कोई सब कुछ लिखने कितने जरुरूत भी नहीं है आपको बस थोड़ा नो options भी analyze करने हैं आप खुद देखे कि आपको यहाँ पर कोई भी answer point में या fraction में वो दे नहीं रखा है ठीक है तो इसका मतलब है कि जो भी digits आएंगी न है वो सारी digits या तो पूरी divisible होंगी या पूरे number जो भी है plus minus में सारे कटने वाले होंगे ठीक है तो आपको यह थोड़ा सा ध्यान रखना है चीज़ का नेक्स कोशन की तरफ बढ़ते हैं दुबारा next question है आपका next question आपको दुबारा से simplification का है तो यह question आपको simplification का है और इस question को आप basic basic से रहत ना करके सीधा आप इसे करिए approximation से ठीक है आप इसे 8.85 को आप सीधा सीधा 9 मान सकते हैं ठीक है 78.325 को आप सीधा 7080 माने है ठीक है उसके बाद 79 को आप सीधा 80 माने है माइनस 10.something को 10 रखिए ठीक है प्लस प्लस मैं वन और वन इसको पूरा वन ही मान लीज़े ठीक है इससे आप डेड़ डेड़ भी मानेंगे तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि approximation काम कैसे करती है भी मैं आपको इस पर एक वीडियो पना के बताऊंगा कि approximation कितना कितना बढ़ाना चीए और कितना घटाना चीए ठीक है तो आप इससे अगर वन भी रहने देंगे तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा और अगर आप से टू या थ्री कर लेंगे तो भी इससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है ठीक है और दूसरा आप देखिए options भी और यह हो जागा 70 तो यह कितना हो जाएगा आपको नियर अबॉट 704 बाइसे जैसा आप इसे डिवाइड करेंगे तो आएगा 10.something और यहां पर एक ही option है जो 10 के नियर भाई है वह option number 3 तो option number 3 इसका राइट एंसर है ठीक है next question की तरफ बढ़ते है next question आपका दुबारा से scf का है next question आपसे यह कह रहा है कि next question आपसे कह रहा है कि इसका scf बताना है देखिए जब भी आकर आपको किसी fraction का scf लेना है किसी fraction का scf लेना है तो हमेशा देहान रखना scf लेते वक्त होता है scf of xyz upon lcm of xyz ठीक है मतलब यह पीछे तीन नंबर है इनका तो lcm लेना होता है और उपर वालों का scf ठीक है ठीक है next question की तरफ बढ़ते है next question है आपका यह percentage का ही question है आपका तो इसे solve करते है कि कह रहे हैं 160 का 28% है 160 का 28% है plus 160 plus x percent of 180 is equals to 86.2 तो हम इस x का मान पता करना है ठीक है हमें इस x का मान पता करना है ठीक है तो अब आप यह देखेगी एक सेकेंड यह शायद यह question गलत प्रिंट हो गया है यहां कुछ और value होनी चाहिए क्योंकि यहां पर 86.2 आ रहा है और यह तो 86.2 से तो बढ़ा ही है यह 160 समझे न आप क्योंकि 160 तो खुदी इस से बढ़ा आ रहा है अगर आप इस 160 में यह जोड़ेंगे फिर यह भी जोड़ेंगे तो यह साइड के value बहुत बढ़ी हो जाएगी 300 क्रॉस कर जाएगी और यह 26.2 आ रहा है जो कि पॉसिबली नहीं है यह कोशन साथ गाइज आपका गलत है ठीक है और जिस किसी कभी जिस दिन भी यह पेपर पड़ा हुआ है उस दिन आपको यह नमबर मिल जाएंगे आप इसे खुद भी एक बार अप पर्सनली चेक कर लीजेगा मेरे हिसाफ से तो गलत है कंप्लीटली क्या आप यहां पर चेक करिए एक सुसाथ का 28 परसेंट अगर आप तीस भी गरते हैं सोलती एरता लिस फॉर्टिफाइज सम्तिंग यहां पर आने वाला है प्लस वन सिक्स्टी प्लस एक्स परसेंट ऑफ किसी भी कीमत पर तो यह कोश्चन कंप्लीटली गलत है आपका 110 परसेंट आप जिस भी जिस किसी भी दिन जिस भी किसी बच्चे का इस पेपर को शिफ्ट में पेपर पढ़ा है ही और शी विल गोना कंपनसेट ठीक है फॉर इट तो इसके लिए आप ध्यान रखिएगा ने एक किसे ही तर बढ़ते हैं नेक्स कोश्चन है आपका यह परसिंटेज का दुबार परतीक का एक कोशन है आपका परसिंटेज के लिए वह यह एक कर रैकी यदि रगू की आमदनी कुमार की आमदनी से 40 परतिशत अधिक है तो कुमार की आमदनी रगू की आमदनी से कितने परतिशत कम है देखी यहाँ पर एक है रगू ठीक है और यहाँ पर एक है कुमार रगु की आमदनी रगु कुमार की आमदनी से 40% अधिक है तो अगर इसकी 100 है तो इसकी कितनी हो जाएगी 140 तो कुमार की आमदनी इससे कितनी कम है तो आप बोलेंगे 40 कम है कितने पर 140 पर तो 100 पर कितना है अब तो बेसिक कैलकुलेशन देगी 200 by 7 200 by 7 को जैसे आप डिवाइड करेंगे तो आपका पहला अंसर आजाएगा 28 by 7 by 4% ठीक है देखे जिसकी जिससे कम होती है अब आप देखे कुमार की कम है किससे रगु से ना कितनी 40 और कम किससे रगु से तो नीचे हमेशा रगु की जि पाली करेंगे से पाली जिसकी से तो रगु से इसलिए हमने रगु को निचे रगा रगु से कितना कम ए कि 40 गुर्णा 100 ठीक है नेक्स कोशिन की तरफ बढ़ते हैं गाईस नेक्स कोशिन है और यह आज की क्लास का आखरी कोशिन है ठीक है तो और यह आपकाटिक एक्वेश ही है तो के का मान पता करिए है देखिए अगर ये इसका महत्म समा परद्वत्य है ठीक आप खुर बताई अगर ये इसका महत्म समा परद्वत्य है मतलब SCF है तो ये इसका एक फैक्टर होना चाहिए है ठीक है और ये भी ये जो नंबर है ये इसका भी भी होना चाहिए और इसका भी होना चाहिए मानते आप तो x-3 equals to zero तो x की value three आ गई अब आपको कुछ नहीं करना है एक्स में जहां भी है x है महां पर आपको three put करना है ठीक है तो यहां पर जैसे export करेंगे three तो आपको आपको जाएगा nine x square minus nine minus fifteen 15 plus 6 15-15 0 तो यहां पर तो value satisfy होगी इस पर 0 आ गया अब इस पर भी हमें क्या लाना है 0 लाना है इस वाली equation पर भी क्या लाना है मैं 0 लाना है ठीक है तो इस वाली equation में जब आप value put करेंगे x की value 3 तो यहां पर जाएगा 3 का square 9 3 का square 9 minus 3x plus 9 अब आप मुझे बताएं 9 और 9 कितने होगे 18 18 minus sorry k यहां पर किया आएगा 18 minus 3k अब आप बताएं कि क्या value put करूं कि 18 बन जाए तो आप्विस से आपको यह वाला section खतम हो गया है and I hope कि आपको पसंद आया होगा और समझ में आयोंगी कुछ चीज़ें और आपकी जो भी प्रॉब्लम से आप प्लीज कमेंट्स में लिखिए कमेंट किया कीजे और प्लीज दू सब्सक्राइब चैनल and also like the video अगर आपको पसंद आई है और प्लीज लेट मी नो आप कमेंट बॉक्स में जाके जरूर मुझे मैंशन किरिए स्पेशली मैं आपको वह स्पेशली टॉपिक बेशिक टू एडवांस अच्छे से मैं आपको महां पर जाके क्लियर कर दूँगा और जल्दी आपको उसके वीडियो प्रवाइड कर थैंक्यू गैस पढ़ते रिए